चलिए, अब हम लोग पढ़ेंगे आवेश के प्रकार। तो आवेश के प्रकार अभी अभी थोड़ा देर पहले हम लोग पढ़े हैं कि परमाणु जो है पदार्थ क्या है, परमाणु से मिलकर बना होता है और परमाणु में इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है होता है ना। इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन पे negative charge होता है, मतलब ऋण आवेश होता है, और प्रोटॉन पे positive charge होता है, धन आवेश होता है, ठीक। और न्यूट्रॉन उदासीन होता है, उस पर कोई charge नहीं होता है, ठीक। तो आवेश के प्रकार हम कैसे निकालें, कैसे जान गए कि आवेश के दो ही प्रकार होगा, उससे ज़्यादा नहीं होगा, ठीक है। तो ये मान लीजिए ये कांच का छड़ है, ठीक है, ये हो गया आपका कांच का छड़ हो गया, ये कांच का छड़ हो गया। तो कांच के छड़ में अभी क्या है, अभी किसी चीज़ से रगड़े नहीं है, तो उसमें positive charge भी है, negative charge भी है, और ये उदासीन है, मतलब ये उदासीन है, ये मतलब किसी चीज़ से भी रगड़ा हुआ नहीं है। लेकिन जैसे ही इसको रेशम से रगड़ते हैं हम लोग, रेशम से, रेशम कपड़ा हो गया, ठीक है, तो रेशम के कपड़ा से जो रगड़ते हैं तो रेशम में भी, भी अभी क्या है, positive charge है, negative charge दोनों है, है ना, दोनों है अभी, positive charge और negative charge दोनों है। चलिए, तो अब कहने का मतलब है कि आवेश का हम लोग दो ही प्रकार क्यों माने, एक पॉजिटिव माने, एक निगेटिव क्यों माने, क्या समझे? तो चलिए अभी आगे समझते हैं। तो अब हम धन आवेश कब कहेंगे और ऋण आवेश कब कहेंगे, यानी किस पे धन आवेश ज़्यादा हो गया, किस पे ऋण आवेश हो गया, कब हो गया, तो ये हम लोग को कब पता चलेगा, जब हम किसी चीज़ से रगड़ेंगे कांच के छड़ को या रेशम को रगड़ेंगे तब। जैसे कांच के छड़ को रेशम से रगड़े, ठीक, तो कांच के छड़ से जितना भी इलेक्ट्रॉन था, ठीक है, वो सब किसमें चल जा रहा था, रेशम के टुकड़ा में चल जा रहा था, ठीक है। तो कांच के छड़ में से इलेक्ट्रॉन चला जाएगा, इलेक्ट्रॉन जो है आपका चला जाएगा, हट जाएगा इसमें से, तो क्या बचेगा, सिर्फ इसमें positive charge बचेगा, मतलब सिर्फ धनात्मक charge रहेगा, धनात्मक रहेगा। तो देखिए, तो धन आवेश कहने का मतलब हो गया कि जिसमें से इलेक्ट्रॉन की हानि होती है, मतलब इलेक्ट्रॉन उसमें से निकल जाता है तो सिर्फ धन आवेश बचेगा। जब इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा तो सिर्फ धन धन आवेश बचेगा। हाँ, तो ये क्या हो जाएगा, तो हम कहेंगे कि कांच का छड़ जो हो गया वो क्या हो गया, धनावेशित हो गया। क्या हो गया, धनावेशित हो, हाँ, उसमें सिर्फ धन है इसलिए, और इलेक्ट्रॉन इसमें ज़्यादा आ गया, मतलब इलेक्ट्रॉन जो ग्रहण कर लेगा तो वो क्या हो जाएगा, ऋण आवेशित हो जाएगा, ऋण आवेशित हो जाएगा।
ठीक, तो धन आवेशित और ऋण आवेशित समझ में आ गया। आवेश के दो प्रकार होते हैं, धन आवेश और ऋण आवेश, क्योंकि कोई भी पदार्थ परमाणु से मिलकर बना होता है और परमाणु में सिर्फ प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन होता है, और प्रोटॉन में, हाँ ठीक, प्रोटॉन जब भी कोई भी वस्तु में आदान प्रदान होगा, किसका आदान प्रदान होगा? सिर्फ इलेक्ट्रॉन का आदान प्रदान होगा, ठीक। हाँ, इलेक्ट्रॉन या तो उसमें से दूसरे वस्तु में चला जाएगा या दूसरे वस्तु से हाँ इसमें चला आएगा, आ जाएगा, या तो आएगा ना तो जाएगा, इलेक्ट्रॉन ही आएगा जाएगा, ठीक है। उसका इलेक्ट्रॉन का है, हाँ बोलो
कांच का।
किसमें? रेशम वाला चला गया ना, जब रगड़े हैं रेशम से तो कांच के छड़ से इलेक्ट्रॉन क्या हो गया, चला गया, हट गया, निकल गया, तो हट गया तभी तो धन आवेशित हो गया कांच का छड़, और ये क्या हो गया, ऋण आवेशित हो गया, ठीक हो गया, हो गया, यहाँ तक समझ में आ गया। चलिए, तो धन आवेश और ऋण आवेश समझ में आ गया कि जिसमें इलेक्ट्रॉन हटेगा, जिसमें से, जिस वस्तु में से क्या होगा, इलेक्ट्रॉन का हट जाएगा, निकल जाएगा, वो धन आवेशित हो जाएगा, यानी धन आवेश उसमें चला आएगा, सिर्फ धन आवेश रहेगा। और जिस वस्तु में ऋण मतलब इलेक्ट्रॉन आएगा, इलेक्ट्रॉन का वृद्धि होगा, सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन रहेगा, वो क्या हो जाएगा, ऋण आवेशित हो जाएगा। तो हम लोग देख रहे हैं कि कहाँ के छड़ से रेशम में क्या चल जा रहा है, negative charge चला जा रहा है, इलेक्ट्रॉन चला जा रहा है। तो मतलब कांच के छड़ से इलेक्ट्रॉन जा रहा है तो किसमें जा रहा है, रेशम में ही जा रहा है ना। रे, रेशम क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर ले रहा है, ग्रहण मतलब अपने पास ले ले रहा है, ठीक है। ग्रहण का मतलब हो गया कि अपने पास ले ले रहा है, ठीक है, मतलब उसमें ऋण आवेश का वृद्धि हो जा रहा है, ठीक है। तो इसलिए रेशम आपका अब ऋण आवेशित हो गया, जब आप दोनों को घर्षण किए हैं तब, दोनों को रगड़े हैं तब, ठीक है, नहीं तो पहले से तो अपना आराम से है, ठीक है, जब तक नहीं उसको, ठीक। चलिए, तो अब अब आता है बात, हाँ तो चलिए अब अब यहाँ से समझिएगा। चलिए अब हम लोग दो कांच का छड़ लेते हैं, ठीक है, दो कांच का छड़ लिए, सिर्फ समझाने के लिए, दो कांच का छड़ लिए, ठीक, दो कांच का छड़ लिए, ठीक है, दो कांच का छड़ लिए और दो रेशम का कपड़ा लिए, ठीक, दो रेशम का कपड़ा लिए, ये रेशम का कपड़ा हो गया आपका। चलिए दोनों को रगड़े, दोनों को रगड़ रहे हैं, रगड़ दिए हुए हैं, ठीक है। तो इसमें positive charge आ गया और इसमें negative charge आ गया, जब रगड़े थे तब, ठीक है, इसमें पॉजिटिव आ गया और इसमें निगेटिव आ गया, ठीक है, मतलब ऋण आवेश आ गया। तो अभी दोनों में क्या है, मतलब ये दोनों रगड़ चुके हैं। तो अब देखिएगा कि जब दोनों कांच के छड़ को पॉजिटिव पॉजिटिव वाला को लेके आइएगा ना, पॉजिटिव पॉजिटिव वाला को, यानी दोनों कांच का छड़ को अपने आसपास लेकर आइएगा, ठीक है, दोनों कांच के छड़ को जब आसपास लेकर आइएगा दोनों positive charge वाले को, तो देखिएगा कि वो अपने ओर आकर्षित नहीं करेगा, वो क्या करेगा, उसको हटाएगा, कहेगा कि हटो तुम। इसमें भी positive charge है, इसमें भी positive charge है, और दोनों हाँ हाँ पॉजिटिव पॉजिटिव रहेगा तो दोनों एक दूसरे को हटाएगा, कहेगा नहीं तुम भागो, हम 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 यहाँ के राजा हैं और ये तुम भागो यहाँ से, ठीक है, इस तरह से कहेगा। पॉजिटिव पॉजिटिव को ले जाएगा तब। तो इसी तरह यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि समान प्रकार के सजातीय आवेश एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं। प्रतिकर्षित का मतलब होता है अलग करते हैं, एक दूसरे को अलग करते हैं, मतलब आपस मतलब अलग करते हैं। प्रतिकर्षित मतलब अलग करते हैं, समझे? प्रतिकर्षित का मतलब समझे? प्रतिकर्षित का मतलब होता है अलग करना। समान प्रकार के आवेश मतलब सजातीय, प्लस प्लस रहेगा चाहे माइनस माइनस रहे, हाँ माइनस माइनस भी रहेगा तो भी वो क्या करेगा, अलग करेगा, ठीक है, हाँ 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 अलग ही करेगा, ठीक है। तो ये बात समझ में, जातीय आवेश में आवेश एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं, मतलब अलग करते हैं, वो एक दूसरे से आपस में मिलते नहीं है, आपस में मिलते नहीं है, ठीक है। दोनों पे धन आवेश रहेगा या दोनों पे ऋण आवेश रहेगा तो वो एक दूसरे को, कोई भी दो वस्तु लीजिए, ठीक है, और दोनों वस्तु पे, जैसे मैग्नेट जानते हैं, चुंबक, चुंबक जानते होगिएगा, चुंबक में एक तरफ positive charge होता है, एक तरफ negative charge रहता है, ठीक है, एक तरफ पॉजिटिव रहता है, एक तरफ निगेटिव रहता है, एक तरफ निगेटिव रहता है, ठीक है, निगेटिव। तो पॉजिटिव को पॉजिटिव लंग ले जाइएगा ना तो क्या करता है, चुंबक भागने लगता है, भागने लगता है ना, याद है, देखे हुए हैं, चाहिए, हाँ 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 हाँ, तो पॉजिटिव वाला को ले जाइएगा तो चुंबक भागने लगेगा। मतलब ये हो गया कि एक तरह का मतलब आवेश जो होगा वो एक दूसरे को अलग करेगा, अपने ओर नहीं आकर्षित करेगा। लेकिन यहीं पे इस चुंबक को एक तरफ प्लस है, एक तरफ माइनस है, और एक तरफ माइनस है, एक तरफ प्लस है, तो प्लस वाले को माइनस की तरफ लेके जाइएगा ना, क्या करेगा, दोनों चिपक जाएगा, चिपक जाएगा। यानी दो अलग अलग आवेश रहेगा, दो अलग अलग आवेश रहेगा तो एक दूसरे को आकर्षित कर लेगा। यहाँ से समझिए, अगर प्लस प्लस रहा तो अलग अलग हो जाएगा, ठीक, अलग हो जाएगा। और माइनस प्लस रहे, माइनस प्लस रहे, हाँ माइनस प्लस रहे तो क्या होगा, चिपक जाएगा, चिपक जाएगा, ठीक। अब आया बात समझ में? तो इस, इस इसका मतलब समझिए कि समान प्रकार के सजातीय आवेश एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं और विपरीत प्रकार के विजातीय आवेश एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। विजातीय मतलब अलग अलग, ठीक है, विपरीत प्रकार का मतलब कि अलग अलग, यानी प्लस माइनस या माइनस प्लस रहे तो क्या करेगा, एक दूसरे को आकर्षित करेगा, ठीक है।
चलिए, यहाँ तक कोई दिक्कत? चलिए, अब इसको थोड़ा सा रिकॉल कर लेते हैं कि क्या क्या हम आपको बताए हैं। आइए तो हम, मैंने अभी आपको बताया है कि वैद्युत आवेश क्या होता है मतलब वैद्युत क्या होता है, आवेश क्या होता है। तो वैद्युत के बारे में बताए हैं कि सबसे पहले थेल्स ने 600 साल पहले क्या किया कि अंबर का पेड़ से जो एक चिपचिपा पदार्थ का गोंद होता था, ठीक है, वो गोंद जब बाद में सख्त होकर पत्थर बन जाता था तो उस पत्थर को वो क्या किए, रगड़ के देखे, बिल्ली के खाल से या रेशम से किसी चीज़ से रगड़ के देखे तो उसमें, उस पत्थर में क्या हो गया, एक आकर्षण करने का गुण आ गया। यानी वो छोटे, जब छोटे छोटे धूल कण को वो अपने ओर क्या कर रहा था, आकर्षित कर ले रहा था, हाँ खींच ले रहा था, आकर्षित कर ले रहा था, खींच ले रहा था अपने तरफ। तो उसी को आ, सर थॉमस ब्राउन ने आ, क्या किया, सोलह सौ छियालीस ईस्वी में विद्युत नाम दे दिया, ठीक है, विद्युत नाम दे दिया। और और यहाँ पे कि जिन वस्तु में आकर्षित करने का गुण आ जाता था वो क्या कहलाता था कि वह विद्युतमय हो गया, वो इलेक्ट्रीफाइड हो गया, ठीक है, मतलब उसमें आकर्षण करने का गुण आ गया तो हम लोग बोलते थे कि ये वस्तु क्या है, विद्युतमय है, मतलब इसमें आवेशित है, ये ये चार्ज्ड है, ठीक है, ये वस्तु क्या है, चार्ज्ड है, चार्ज्ड है मतलब आवेशित है, ठीक है, कि उसमें आवेश करने मतलब आकर्षण करने का गुण आ चुका है पहले से, यानी वो पहले से कहीं ना कहीं घिसा हुआ है, ठीक है। जिन जो भी वस्तु में आकर्षण करने का गुण होता था तो उसको क्या बोलते थे कि वो पदार्थ क्या है, आवेशित है, ठीक है, चार्ज्ड है, ठीक है। और घर्षण से जो उत्पन्न होता था बिजली उसको क्या कहते थे, घर्षण विद्युत। घर्षण मतलब रगड़ने से, ठीक है, तो रगड़ने से जो उत्पन्न होता था बिजली चाहे विद्युत, वो क्या होता है, घर्षण विद्युत कहलाता है। अब आता है कि आवेश किसे कहते हैं, तो आवेश पदार्थ का ही गुण है, वो अलग से कुछ नहीं है। क्या है, एक जैसे हमारे अंदर कुछ अच्छा गुण होता है, अच्छा गुण होता है, बुरा गुण होता है, तो उसी तरह आवेश भी क्या है, मतलब आवेश भी एक पदार्थ का गुण है, एक क्वालिटी है, गुण है। जब पदार्थों को आपस में रगड़ दिया जाए तो उनमें परस्पर क्या होता है, इलेक्ट्रॉनों के आदान प्रदान के फलस्वरूप। अभी बताया है कि कोई भी पदार्थ क्या है, परमाणु से मिलकर बना होता है, और परमाणु क्या है, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन से मिलकर बना होता है। प्रोटॉन पे धन आवेश होता है, इलेक्ट्रॉन पे ऋण आवेश होता है, ठीक है, याद रहेगा ना। प्रोटॉन पे क्या क्या रहता है, प्रोटॉन पे, प्रोटॉन पे हाँ हाँ ऋण आवेश रहता है, और न्यूट्रॉन पे कोई आवेश नहीं रहता है, वो आवेशहीन होता है, उदासीन रहता है, ठीक है।
कोई दिक्कत? हेलो, सुन रहे हैं? हेलो, हाँ, तो इतना बात समझ में आ गया। तो कभी भी कोई भी पदार्थ से इलेक्ट्रॉन का ही आगमन होगा, ठीक है, या तो इलेक्ट्रॉन जाएगा नहीं तो इलेक्ट्रॉन आएगा, ठीक है। चलिए, और तो इसी तरह हम लोग देखे हैं कि आवेश के दो प्रकार हो गए, एक धन आवेश हो गए, एक ऋण आवेश हो गए, और यही दो प्रकार के अलावा कोई आवेश नहीं होता है, क्योंकि हम लोग धन आवेश और ऋण आवेश से ही पता कर लेते हैं कि वस्तु आकर्षित होगा कि नहीं होगा, ठीक है। और हम लोग अभी, हाँ, अभी अभी ये भी पढ़े हैं कि अगर दो समान प्रकार के, दो समान प्रकार के आवेश को एक साथ ले जाएंगे, यानी दो कांच के छड़ को जो positive charge है जिसमें धन आवेश है पहले से, उसको एक दूसरे लंग ले जाएंगे तो क्या करेगा? अलग करेगा। क्या करेगा? अलग करेगा। हाँ, लेकिन यही हम लोग एक क्या करते हैं, मान लीजिए कि एक कांच का छड़ ले ले रहा है और एक रेशम का मतलब कागज़ का टुकड़ा ले रहा है, तो कागज़ के टुकड़े को क्या करता है, वो अपनी ओर आकर्षित कर लेता है। चाहे इस तरह से कह सकते हैं कि दो अलग अलग प्रकार के आवेश, यानी एक प्लस हो जाएगा एक माइनस हो जाएगा, ठीक है, एक positive charge हो गया और एक negative charge हो गया, ठीक, एक positive charge हो गया एक negative charge हो गया। तो पॉजि हाँ, तो negative charge दोनों को जब आपस में ले जाएंगे तो क्या होगा, चिपक जाएगा। क्या, जैसे कि मैग्नेट की तरह समझाया इसको कि एक एक साउथ होता है, एक नॉर्थ ध्रुव, नॉर्थ होता है, उत्तरी उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव पढ़े होइएगा, नहीं पढ़े तो कोई बात नहीं, चलिए। एक नॉर्थ होता है साउथ, तो नॉर्थ नॉर्थ को एक साथ लाइएगा, यानी प्लस प्लस को एक जगह लाइएगा तो ये अलग हो जाएगा, अलग हो जाएगा, ठीक है, एक तरह से आकर्षित नहीं होगा, क्या होगा, ये अलग हो जाएगा। लेकिन इसी तरह एक एक जगह प्लस charge लीजिए और एक तरफ माइनस charge लीजिए, तो दोनों क्या होता है, आपस में जुड़ जाता है, आकर्षित हो जाता है, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं ना? दिक्कत है पर चलिए सब याद कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो उस अभी भी जो बताया है वही चीज़ सब ये भी है कि मान लीजिए जैसे कि ये जो आपको तालिका दिया हुआ है, ये तालिका है जो हम लिखे हुए हैं यहाँ पे, आप जब इसको नोट करिएगा ना तो इसमें आप फला फलालेन के बाद चपरा और मोम को ऐड कर दीजिएगा, ठीक है। इसमें हम लोग यहाँ पे नहीं लिख पाए हैं तो यहाँ पे चपरा और मोम को ऐड कर दीजिएगा और इसके बाद मानव शरीर को ऐड कर दीजिएगा, इस तरह से पंद्रह का हो जाएगा।
तो यहाँ पे इसको समझिए, जो नीचे वाला होता है ना, जो नीचे वाला, वो क्या होता है, नीचे वाला जितना नीचे रहेगा उसमें निगेटिव charge रहेगा, ठीक है, मतलब धन ऋण आवेश रहेगा, और जितना ऊपर रहेगा उस पर positive charge रहेगा। जो ऊपर में रहेगा उसमें, जो ऊपर में रहेगा उसमें प्लस charge, और जो नीचे में रहेगा वो negative charge. तो इसको इस तरह समझिए, मान लीजिए कि हम लोग एक कांच का छड़ लिए, ठीक है, चलिए एक कांच का छड़ लिए, ठीक, एक कांच का छड़ ले लिए, ठीक है, एक कांच का छड़ ले लिए, और इसको ऊपर वाले में, ऊपर वाले में किसी बिल्ली के खाल से रगड़िए, ठीक है, बिल्ली के खाल से रगड़िए, बिल्ली के खाल, हाँ, खाल से रगड़ दीजिए, ठीक, बिल्ली के खाल से हम लोग रगड़ रहे हैं। तो अब बताइए किसमें प्लस का charge रहेगा और किस पे ऋण आवेश रहेगा, बताइए। हाँ, क्वेश्चन कर रहे हैं हम लोग कि एक हम कांच का छड़ लिए, ठीक है, और एक बिल्ली का खाल लिए, ठीक है, तो कांच के छड़ को बिल्ली के खाल से रगड़ेंगे तो किसमें धन आवेश रहेगा और किसमें ऋण आवेश रहेगा, इस तालिका से समझिए। नहीं तो यहीं पे हम लोग मात खा गए कि नहीं, कांच का जो अभी क्या बताया कि ऊपर वाले में प्लस का charge रहेगा और नीचे वाले में negative charge रहेगा। हाँ, तो, तो कांच के छड़ में अब क्या हो जाएगा, negative charge आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि नीचे में है, बिल्ली के खाल से नीचे है, ठीक है, ये इस तरह से तालिका ही दिया गया हुआ है, ठीक है, तालिका ही दिया, हाँ हाँ, तालिका के अनुसार दिया गया हुआ है कि हम लोग का, तो यही ना कह रहे हैं कि हमेशा जरूरी नहीं कि कांच के छड़ पे positive charge ही होगा, हमेशा जरूरी नहीं है कि कांच के छड़ पे positive charge ही रहे, मतलब धनात्मक charge ही रहे, उसको उस चीज़ पर निर्भर करेगा कि हम किस चीज़ से रगड़े हैं उसको, ठीक है, किस चीज़ से उसको रगड़े हैं। तो कांच के छड़ को अगर बिल्ली के खाल से रगड़ रहे हैं, बिल्ली के खाल से रगड़ रहे हैं, तो क्या हो रहा है, कांच के छड़ पे negative charge आ रहा है और बिल्ली के खाल से क्या हो जा रहा है आपका, इसमें positive charge आ रहा है, इसमें हाँ positive charge, यानी ऊपर वाला जो भी रहेगा उसमें positive charge रहेगा और नीचे वाला जो रहेगा उसमें negative charge रहेगा। अब यहीं पे समझिए, ये कांच का छड़ हो गया, ठीक, कांच का छड़ हो गया, और अब नीचे एक कांच एक लिए और इधर रेशम ले लीजिए, इसको पांचवा नंबर रेशम ले लीजिए, ठीक है।
चलिए बहुत अच्छा, रेशम में निगेटिव हो जाएगा। ये तो पहले भी पढ़ लिए थे, अभी भी पढ़ लिए थे। तो इसी के कारण क्या हुआ है कि रेशम हमेशा निगेटिव आ रहा है और कांच में पॉजिटिव आ रहा है। ये इस तालिका को हाँ हाँ हाँ, हाँ, वो निगेटिव रहेगा, सिंपल सा बात है, ठीक है। चलिए हाँ। क्या हुआ? हाँ इसके बाद फलालेन के बाद चपड़ा और मोम को ऐड कर दीजिएगा, ठीक है। इस चपड़ा और मोम को ऐड कर दीजिएगा और रेशम के बाद मानव शरीर को ऐड कर दीजिएगा, ठीक है। मानव शरीर को मतलब मानव शरीर में भी तो आकर्षण करने का गुण होता है कि नहीं होता है? कि मान लीजिए कि आप दोनों हाथ को इस तरह से रगड़ रहे हैं, ठीक है, दोनों हाथ को रगड़ रहे हैं तो देखती देखिएगा कि आपका हाथ गर्म हो जाता है, हो जाता है थोड़ा सा गर्मी लेकर महसूस होता है, तो, तो इसमें भी आकर्षण करने का गुण आ जाता है, ठीक है, आकर्षण करने का गुण आ जाता है। ऐसे करके देखिएगा, ऐसे करके देखिएगा तो आपको लगेगा कि आपका उंगली क्या है, साथ में चिपक रहा है। ऐसे करके देखिएगा तो, ऐसे करके देखिएगा तो है इस तरह से यहाँ पे गए तो इस तरह से, इस तरह से जब रखते हैं तो देखते हैं कि धीरे धीरे क्या हो रहा है, आपका चिपक रहा है, आकर्षित हो रहा है, क्या एक तरह से चिपक रहा है, ठीक है। तो इसको नोट कर लीजिएगा, ये ज़रूरी ज़रूरी चीज़ इसलिए है कि हमको याद रखना होगा कि कब कांच कांच पे negative charge होगा और कब कांच पे positive charge होगा। तो हम लोग कहेंगे कि अगर कांच को रुई से, रेशम से अगर रगड़ते हैं, रुई या रेशम या लकड़ी धातु नीचे वाले किसी भी चीज़ से रगड़ते हैं तो कांच पे क्या हो जाएगा, positive charge हो जाएगा, मतलब धन आवेश हो जाएगा। लेकिन कांच को जब ऊपर वाले, ऊपर वाले दो तो बचा ही हुआ है, एक बिल्ली का खाल है, फलालेन है और चपड़ा मोम है, तो ये सबसे अगर रगड़ते हैं तो कांच पे क्या होता है, negative charge आ जाता है, ठीक है। नहीं तो सीधा बात है, खाली आप इतना याद रखिएगा, इस, इसको चपड़ा मोम अगर याद नहीं भी रहेगा ना तो बिल्ली का खाल याद रखिएगा और फलालेन याद रखिएगा कि कांच को अगर बिल्ली के खाल से और फलालेन से रगड़ते हैं तो कांच में क्या आ जाएगा, negative charge आ जाएगा, मतलब ऋण आवेश आ जाएगा। हाँ, कांच में ऋण आवेश आ जाएगा और बिल्ली के खाल और फलालेन पे क्या होता है, प्लस का charge रहता है, ठीक है। चपड़ा मोम याद नहीं भी रहेगा तो चलिए, बस आपको इतना ही बात याद रखना है। क्वेश्चन आता है इससे कि कांच के छड़ पे कब negative charge आएगा, मतलब कब ऋणात्मक ऋण आवेश रहेगा कांच के छड़ पे, तो आप सीधा कहिएगा कि कांच के छड़ को फलालेन से रगड़ेंगे, फलालेन एक तरह का कोई वस्तु है, जिस तरह से जैसे बिल्ली का खाल आ, हाँ कांच नेगेटिव हो जाएगा। हाँ ठीक है, और नहीं तो बिल्ली के खाल से रगड़ेंगे तो भी निगेटिव ही रहेगा। इतना ही याद रखना। हाँ और एक चीज़ ये याद रखना कि एबोनाइट को छड़ को बिल्ली के खाल से रगड़ते हैं, याद रखिएगा एबो,
हो जाए नाइट हो
हाँ चलिए बहुत अच्छा, ठीक है, बिल्ली का खाल, एबोनाइट का छड़ हो गया, इस पे negative charge हो जाएगा और बिल्ली के खाल पे positive charge हो जाएगा। तो चलिए अब यहाँ अब यहाँ ध्यान रखिए कि एबोनाइट को छड़ को ये ले लीजिए हम, एबोनाइट जो अभी अभी बताया है कि एक हार्ड रबर होता है, हार्ड रबर होता है जो पुलिस उलिस के हाथ में देखते होइएगा आप, ठीक है, और ये कांच हो गया, ठीक है, ये कांच हो गया। तो एबोनाइट पे अभी आपका negative charge है, तो एबोनाइट को बिल्ली के खाल से रगड़ लिए और कांच को रेशम से रगड़ के ले लिए, ठीक है, एबोनाइट पे negative charge हो गया और कांच पे क्या हो गया, positive charge हो। इस दोनों को जब आपस में ले जाइएगा तो क्या होगा,
आदान
आदान प्रदान तो हो चुका है पहले से ही, एक एबोनाइट छड़ हो गया और कांच हो गया। एबोनाइट छड़ को कांच के पास ले जाइएगा तो क्या होगा, एबोनाइट के छड़ को कांच के पास ले जाइएगा तो क्या होगा, एबोनाइट एबोनाइट तो नेगेटिव पहले से ही है, कांच पॉजिटिव है, दोनों को एक साथ एक साथ रखते हैं तो क्या होगा, आकर्षण होगा कि विकर्षण होगा, मतलब अलग हो जाएगा कि आकर्षित कर लेगा अपने तरफ, जोड़ लेगा, ये अलग कैसे हो जाएगा। अभी अभी ना बताया है कि सजातीय ध्रुव रहता, सजातीय आवेश रहता, यानी प्लस प्लस रहता तो तब अलग होता ना, प्लस प्लस charge रहता दोनों पे तो अलग हो जाता, लेकिन दोनों पे अगर अलग अलग है, अलग अलग है यानी माइनस है और प्लस है तो क्या हो जाएगा, चिपक जाएगा। तो इसी तरह एबोनाइट को छड़ को जब ले जाएगा तो देखिएगा कि कांच है ना अपनी ओर आकर्षित कर लेगा, और कौन आकर्षित करता है अपनी ओर, जिसमें positive charge होता है, ठीक है, हाँ
शंभू का एक तो लग रहा
हाँ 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 इसी तरह। तो एबोनाइट के छड़ क्या होता है, कांच को चिपक चिपका देता है, कांच पे जाके चिप जाएगा, आकर्षित हो जाएगा, ठीक है। चलिए हो गया, इतना बात समझ में आ गया। तो मतलब देखिए एक बार हम लोग क्या किए हैं कि कांच के छड़ को रेशम से रगड़ लिए और एबोनाइट के छड़ को बिल्ली के खाल से रगड़े हैं, तो देख रहे हैं कि कांच के छड़ पे positive charge आ जा रहा है और एबोनाइट के छड़ पे क्या हो रहा है, negative charge आ जा रहा है। हाँ तो एबोनाइट के छड़ पर नेगेटिव, एबोनाइट और कांच को एक जगह लेके गए तो देखे हैं कि कांच क्या है, एबोनाइट को अपनी ओर आकर्षित कर रहा है, मतलब अपनी ओर आकर्षित कर ले रहा है, हाँ खींच लेता है, अपनी ओर खींच लेता है, ठीक है। इतना बात समझ में आ गया, कोई दिक्कत?
चलिए, तो विद्युत आवेश किसे कहते हैं? अब अब परिभाषा आएगा कि परिभाषा पूछा जाता है, आप देखे होइएगा कोई भी मतलब साल में पूछा गया होगा कि विद्युत आवेश किसे कहते हैं। तो सीधा सा क्वेश्चन है कि किसी मतलब विद्युत के बारे में पढ़ लिए, आवेश के बारे में पढ़ लिए, तो विद्युत आवेश नहीं बता देंगे कि किसी पदार्थ का वह गुण जिसके कारण उसमें विद्युत तथा चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न, चुंबकीय प्रभाव या आ, आ, मतलब विद्युत यानी उसमें या तो बिजली का गुण आ जाएगा तो चुंबक का गुण आ जाएगा, यानी अपनी ओर आकर्षण करने का गुण आ जाएगा, तो वो क्या कहलाएगा? विद्युत आवेश कहलाएगा। ठीक है, विद्युत आवेश दोनों को जोड़ दिए हैं। ठीक है, इसमें हम लोग विद्युत भी जोड़ दिए हैं और आवेश भी जोड़ दिए हैं। विद्युत मतलब हो गया कि जिसमें आकर्षण करने का गुण आ गया, ठीक है, और आवेश का मतलब हो गया charge, मतलब जिसमें प्लस charge होगा तो निगेटिव charge होगा, यही दोगुना होगा आवेश का मतलब। हाँ, तो देखिए, तो हम लोग आवेश को क्यू से क्यू से प्रदर्शित करते हैं। आवेश को क्या करते हैं? छोटा वाले क्यू से प्रदर्शित करते हैं, मतलब क्यू से डिनोट करते हैं। क्यू से उसको पहचान पहचान मिलता है कि आवेश को हम लोग क्यू बोलते हैं। ठीक है, क्यू तो और क्यू ऐसा परिभाषा होता है एन ई, मतलब इसका अति सूत्र मान लिए, फॉर्मूला हो गया कि हाँ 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 क्यू बराबर एन ई। एन मतलब हो गया पदार्थ में इलेक्ट्रॉन की संख्या, एन मतलब नंबर, एन मतलब नंबर, यानी नंबर किसका? पदार्थ में इलेक्ट्रॉन की संख्या। कोई भी पदार्थ में कितना इलेक्ट्रॉन भरा हुआ है वो जानने के लिए, कितना इलेक्ट्रॉन भरा हुआ है वो जानने के लिए, ठीक है। हाँ, एन और ई का मतलब होता है, ई का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन पर आवेश, मतलब इलेक्ट्रॉन पर क्या charge है, मतलब कितना charge है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन पर क्या, इलेक्ट्रॉन पर तो हमेशा negative charge होता है, याद रखिएगा क्या। तो इसका एक दशमलव छः गुने दस के पावर उन्नीस कूलॉम होता है। ई पे क्या होता है? एक एक दशमलव छः के पावर दस पावर उन्नीस कूलम होता है, ठीक है। और नीचे में आपको आवेश का गुण वगैरह दिया हुआ है, सब याद कर लीजिएगा, ये सब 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 समझा दिए हुए हैं, ठीक है, ये सारा समझा दिए हुए हैं, पढ़ लीजिएगा, अगर नहीं समझ आएगा तो कल फिर पूछिएगा आप, ठीक है। और यहाँ पे है आवेश को, आवेश को ना तो उत्पन्न किया जा सकता है और ना ही नष्ट किया जा सकता है। और यहाँ पे आवेश का मात्रक, ये बात समझ लीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है आपका, और इसको अच्छे से याद करिएगा। इम्पोर्टेंट है इसलिए कि आवेश का मात्रक पूछा जाता है कि एसआई पद्धति में, एसआई मतलब होता है इंटरनेशनल सिस्टम, मतलब पूरा दुनिया में पढ़ा, इंटरनेशनल सिस्टम मतलब दुनिया, पूरा दुनिया में पद्धति को इस फॉलो किया जाता है। तो आवेश का मात्रक क्या हो जाएगा? कूलॉम हो जाएगा, जिसको हम लोग सी से डिनोट करते हैं, ठीक है।
हाँ तो कुलम्ब कुलम्ब हो जाता है, कुलम्ब एक वैज्ञानिक का नाम है, उसी के नाम पे ये अति पड़ा हुआ है, ठीक है? हाँ नाम पे बना हुआ। तो आवेश बराबर हम लोग आई गुने टी कह सकते हैं, मतलब आई मतलब एम्पियर और टी मतलब सेकेंड, ठीक है? एम्पियर सेकेंड, आवेश का मतलब है एम्पियर, आई का मतलब एम्पियर मतलब धारा, धारा और गुने समय। आवेश बराबर आई का मतलब होता है धारा, हाँ, और आवेश टी का मतलब होता है समय। तो आवेश का मतलब फॉर्मूला पूछेगा तो धारा गुने समय बोल सकते हैं। तो नीचे में हम लिखे हुए हैं कि यदि किसी चालक में एक एम्पियर की वैद्युत धारा एक सेकेंड तक प्रवाहित हो तो उस चालक में से गुजरने वाले विद्युत आवेश की मात्रा एक कुलम होगी। एक कुलम हो, यानी एक कुलम की परिभाषा पूछेगा ना आपसे कि एक कुलम का परिभाषा बताइए, तो आप ये वाला बता दीजिएगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे पूछा जाता है। सब देखिएगा, आप जब क्वेश्चन बैंक बनाइएगा ना, पढ़िएगा ना, तो उसमें सब कुछ अच्छा रहेगा कि एक कुलम का परिभाषा बताइए, तो आप यहाँ से यहाँ तक बता दीजिएगा। तो एसआई मात्रक पता चल गया, एसआई मात्रक कुलम होता है। और सीजीएस में, सीजीएस में स्टेट कुलम कहते हैं, स्टेट कुलम या फ्रैंक लाइन कहते हैं, ठीक है। सीजीएस पद्धति में फ्रैंकलिन नामक वैज्ञानिक ने इसको आ, स्टेट कुलम नाम दिया, जैसे इसमें कुलम नाम दे दिया एसआई पद्धति में, जो पूरा दुनिया में प्रचलित है उसलिए। और सीजीएस पद्धति होता है कि किसी आ, कम जगह पे, कोई विशेष जगह पे, मतलब विशेष देश वगैरह में यूज किया जाता है उसी को। जैसे कि हमारे भारत में रुपया का यूज किया जाता है, तो अमेरिका में क्या चीज़ का यूज किया जाता है, डॉलर का यूज किया। हाँ, उसी तरह सीजीएस पद्धति भी है, किसी कम देश में, कोई पाँच छः देश वगैरह में इसको यूज किया जाता है, लेकिन ऐसा क्या है, पूरे दुनिया में यूज किया जाता है। तो सीजीएस पद्धति में स्टेट कुलम या फ्रैंक लाइन, ठीक है। एक कुलम बराबर तीन गुने दस के पावर नौ स्टेट कुलम होता है, ठीक है। अगर हम लोग स्टेट कुलम को स्टेट कुलम को कुलम में बदलना चाहेंगे तो क्या करेंगे, तीन गुने दस के पावर नौ से गुना कर देंगे, ठीक है। और इसका सबसे छोटा मात्रक, सबसे छोटा मात्रक फ्रैंकलिन होता है और सबसे बड़ा मात्रक फैराडे होता है। हाँ, याद रख लीजिएगा इसको, बहुत अच्छा है ये। हाँ, आ, आ सकता है, हो गया, ये आपका आ सकता है, ठीक है। चलिए, और एक फैराडे बराबर होता है छियानवे हज़ार पाँच सौ कुलोम, यानी कुलोम में ये सब जरूरत नहीं है, ये सब जो न्यूमेरिकल बनाता है ना, न्यूमेरिकल, उसके लिए जरूरत होता है, तो ये सब जरूरत नहीं है।
चलिए हो गया, अब कुछ ज़्यादा समझना नहीं है आपको, ये सब याद कर लीजिएगा, ठीक है। ई एस यू मतलब होता है स्थिर वैद्युत इकाई, और ई एम यू का मतलब होता है विद्युत चुंबकीय पदार्थ। एम मतलब मैग्नेट और एस मतलब स्टैटिक्स, मतलब स्थिर जो है। हाँ, तो इसका इसका वैल्यू दिया हुआ है, याद कर लीजिएगा कि ई एस यू में जो होता है एक कूलम्ब बराबर तीन गुने दस के पावर नौ ई एस यू। हाँ, और एक कूलम्ब बराबर मैग्नेट वाला में, चुंबकीय वाला में एक बट्टा दस, ठीक है, एक बट्टा दस एम होता है, ठीक है, ये सब याद कर लीजिएगा। घर्षण द्वारा उत्पन्न आवेशों में निम्नलिखित दो बातें पाई जाती है। हाँ, यहाँ पर समझिएगा अच्छा से, धन आवेश तथा ऋण आवेश साथ साथ उत्पन्न होता है। अभी अभी हम लोग देखे हैं, हम लोग दो वस्तु को, हाँ, दो वस्तु को जब आपस में रगड़ेंगे, कि मान लीजिए ये रेशम हो गया और ये आपका कांच हो गया, तो कांच में जब हम रगड़ रहे थे तो देख रहे थे एक में positive charge आ जा रहा है और एक में negative charge आ जा रहा है, देखे हैं ना हम लोग। हाँ, तो दोनों एक, दोनों एक के साथ हो रहा है क्या, इसमें का इलेक्ट्रॉन इसमें चला जा रहा है और इसमें का प्रोटॉन इसमें चला रहा है। हाँ हाँ, तो धन आवेश तथा ऋण आवेश क्या है, साथ साथ उत्पन्न होता है, और एक साथ उत्पन्न हुए धन आवेश एवं ऋण आवेश बराबर होती है, यानी जितना धन आवेश इसमें होगा उतना ही ऋण आवेश इसमें भी होगा। हाँ, बराबर होता है, ठीक है, दोनों पे बराबर मात्रा में होता है, ठीक है। चलिए हो गया, इत-, इतना आ गया समझ में? हेलो हेलो, आ गया समझ में? चलिए, तो ये, ये काम हो गया आपका। नीचे में सिर्फ क्वेश्चन दिया हुआ है, ज़्यादा कुछ करना नहीं है आपको। क्वेश्चन दिया हुआ है कि कोई भी वस्तु को हम कैसे जानेंगे कि वह वस्तु आवेशित हुआ है कि नहीं। क्वेश्चन है किसी वस्तु के आवेशित होने का वास्तविक पहचान क्या है। तो सीधा एक, हाँ, एक जवाब में आप बोलेगा, एक जवाब में बोलेगा प्रतिकर्षण। प्रतिकर्षण मतलब होता है कि अलगाव, यानी आप दो वस्तु को आपस में रगड़ रहे हैं, ठीक है, आपस में रगड़ रहे हैं और दोनों में सेम charge होगा, यानी पॉजिटिव पॉजिटिव रहे चाहे निगेटिव निगेटिव रहे, तो दोनों को जब एक साथ ले जाइएगा तो क्या होगा, अलगाव होगा। तभी हम समझेंगे कि क्या है कि वह वस्तु, अ, मतलब आकर्षित है, मतलब आवेशित है, ठीक है, वो वस्तु क्या है, आवेशित है। तो किसी वस्तु का आवेशित होने का वास्तविक पहचान क्या हो गया, प्रतिकर्षण हो गया, ठीक है। तो आपसे सीधे एक वर्ड में पूछेगा तो बोल दीजिएगा प्रतिकर्षण से हम पहचान सकते हैं कि कोई वस्तु आवेशित हुआ है।
हाँ, ये सब एग्ज़ाम में पूछे जाने वाला क्वेश्चन सब है, ठीक है। जो जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा ना हम खुद लिखवा देंगे आपको, बस ये कुछ नहीं क्वेश्चन है। सीधा बात है, वैद्युत आवेश का इलेक्ट्रॉन सिद्धांत क्या हो गया? इलेक्ट्रॉन सिद्धांत क्या होगा कि कोई भी वस्तु को जब आपस में रगड़ रहे हैं तो देख रहे हैं कि उसमें का इलेक्ट्रॉन क्या है, दूसरे में चला जा रहा है, तो इलेक्ट्रॉन का आदान प्रदान ही क्या होता है, वैद्युत आवेश का इलेक्ट्रॉन सिद्धांत होता है, ठीक है। आपसे पूछेगा कि वैद्युत आवेश का इलेक्ट्रॉन सिद्धांत क्या है, तो आप सीधे कहिएगा कि आ, किसी दो वस्तु को जब आपस में रगड़ा जाता है तो उसमें का इलेक्ट्रॉन दूसरे में आ, क्या होता है, आदान प्रदान होते रहता है, तो आदान प्रदान होते रहता है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, वैद्युत आवेश का इलेक्ट्रॉन सिद्धांत कहते हैं। ये बहुत काफ़ी वी वी आई इंपॉर्टेंट है, इसलिए वी वी आई लगा भी दिया हम लोग, इसको आप इसको याद करना ही करना है, ठीक है। जिसमें हम लोग वी वी आई करवा देंगे उसको कर लीजिएगा। तो इतना ही आज के लिए physics में इतना ही, ठीक है। आप कोशिश करिएगा कि हाँ ठीक है, तो आप नोट कर लीजिएगा physics में, क्योंकि भाई Crash Course कर रहे हैं तो थोड़ा समय देना पड़ेगा आपको। आप, आप भेजे हुए हैं तो आप पीडीएफ निकलवा लीजिएगा, ठीक है ना। तो एक बार सीधे डायरेक्ट एक के साथ जब एक चैप्टर का भेज देंगे ना तो एक साथ निकलवा लीजिएगा। अच्छा तो ठीक है, तो आज रहने दीजिए, कल से पढ़िएगा, ठीक है।
डाल दी।
नहीं अभी नहीं डलाया है, उसको हम डाल देंगे, ठीक है। मतलब यूट्यूब पर डाल के आपको हम लिंक भेज देंगे, अपना देख लेगा सब बच्चा सब, ठीक है। अगर आपको अच्छा लगा है तो बताइए किसी को, नहीं तो कोई बात नहीं है, ठीक है। ठीक है, कैसा लगा ऐसे? चलिए ठीक है, तो इसको याद कर लीजिएगा और इसको सुनेंगे, ठीक है। याद करने का कोशिश करिएगा पूरा, क्योंकि अब बहुत कम समय बचा हुआ है, ठीक है। चलिए ठीक है, ठीक है, तो कल मिल, ठीक है, कल मिलते हैं, चलिए।
हेलो हेलो, क्या किया? आगे के काम किया।
आप जो गुना।